दोस्तों कैसे हैं आप सब उमिद करती हूँ आप सब बहुत अच्छ होंगे सो दोस्तों आज में लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए एक ऐसा नुस्का जो कि आपके कितने भी दाव दब्बे हों जाईया हों या फिर आपके चेहरे पे बिल्कुल भी चमक ना हों उन के लिए स्टार्ट करते हैं आज की रेमिडी दोस्तों इस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहां पर लेना है एक चमच करीब बेसन इसके बाद आपको आधा चमच इसमें एड़ करना है मसूर दाल पाउडर इसके बाद आपको यहां पर एड़ करना है अलोवेरा जल तो आप अगर प्लांट लीव कर लेना चाहते हैं यानि कि प्लांट बेस अलोवेरा यूज करना चाहते हैं तो वो भी यूज कर सकते हैं बट आपको उसे स्टोर नहीं करना है पूरा ही अपलाई कर लेना है अधर एक्चुल कलर में आता है जैसे कि ऐलोवेरा जल में वाइट ट्रांस्पेरेंट होता है उसी कलर में यह आता है और इसमें कोई भी स्मेल नहीं होती है जैसे कि ऐलोवेरा जल में कोई स्मेल नहीं आती है हलकी सी जो उसकी अपनी स्मेल होती है वैसी इसकी स्मेल आती है तो हम अलोवेरा जेल ले लेंगे इसे निकालना भी बहुत एजी होता है यह पर्म के सिस्टम में होता है और इसमें एक्स्ट्रा एयर भी नहीं जाके बैठती कि यह खराब होने के चांसे हो इसे पहले आपस में मिक्स कर लेंगे इस तरीके से इसके बाद आपको इसमें एड करना है टोमाटो जूस टोमाटो कर रस हलका हलका स्क्वीज करते हुए इसके सीट्स जादा ना जाने पाएं और दो चमच करीब आपको टमाटा करस यहां पर ले लेना है इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है तो दोस्तों सबसे लास्ट में आपको यहां पर एड करना है दही दही में हीलिंग प्रॉपर्टी सबसे ज़्यादा होती है तो वन स्पून के करीब हम यहां पर दही एड कर लिए और इसे भी हम साथ में अच्छे से मिक्स कर देते हैं तो चलिए इसे अपलाई कर लेते हैं फेस पे और सबस्तों हमारा पैक यहां पर रेडी है और अब हमें इसे अपलाई करना है अपने फेस एंड नेक एरिया में तो आप इसे किसी ब्रेश की हल्प से या फिर अपने फिंगर की हल्प से पूरे फेस एंड नेक एरिया में ल इसमें जितनी भी चीज़ें इस्तमाल की गई हैं वो हमारे face spots को दूर करने के लिए blemishes को दूर करने के लिए बहुती ज़्यादा फायदे मंद होती हैं इसमें टमाटर का रस इस्तमाल किया गया है टमाटर में bleaching properties बहुत जादा होती है जो कि आपके skin के dead cells को आपके skin के pores के अंदर जाकर के cleans करती है और आपके skin को clean and clear बनाती है इसे अपने पूरे face में आपको अच्छे से apply कर लेना है जोस्तों पूरे face पे apply करने के बाद आपको इसे 5 मिन तक अच्छे से scrub करना है बहुती gently आपको इसे rub करना है इस scrub करने के दौरान हमारे blackheads soft होकर के easily बाहर निकलाते है तो दोस्तों 5 मिन अच्छे से massage करने के बाद आपको इसे छोड़ देना है 10 मिन तक dry होने के लिए इसके बाद आपको इसे ठंडे normal पानी से wash कर लेना है तो मैं मिलती हूँ आपसे direct wash करने के बाद तो दोस्तों मैंने यहाँ पे अपने face को अच्छे से wash कर लिया है और आप देख सकते हैं face पे जो एकदम से glow होता है वो भी face पे देखने को मिल रहा है और बहुती clean and clear लग रहा है इस face pack को आपको हफ़ते में तीन बार और दिन में केवल एक बार इस्तमाल करना है इसे बनाइए इस्तमाल कीजिए अपनी feedback में साथ शेयर करना आप बिल्को नहीं भूलीगा सो चलिए फिर से मिलते हैं को और new healthy beauty वीडियो के साथ तब दे के लिए bye bye take care अपना ध्यान रखिए have a good day bye bye